अग्षी इस तरह से बनाएंगे तो कभी फेल नहीं होगे तो चलिए इसे बना लेते हैं इसे बनाना बहुत आसान है इसके लिए हमने कुछ इंग्रेडेंट्स लिए वह आपको दिखाते हैं तो यह देखिए एक बंज धनिया एक प्याज दो टमाटर और दो इस्टिक हमने कड़ी लिब लिया है फ्रेस वाला और एक नीबु नीबु आपको जुरुत पड़े तो आप डालें नहीं तो गार्न होने के लिए जब तक हम ब्रेट को काट रहें तो देखिए तीन ब्रेट का शेठ हम काट रहे हैं एक बार में इससे हम तीन प्याजस में काटेंगे है फैसेphin चोटे च्छोटे पीस हो जयाने बहुत बड़े पीस नहीं होने चाहिए नहीं तो खाने में दिक्कत होगी इस् और आपको दिखाते हैं कितना बड़ा पीस काटना है, इसी तरह से आपको सारा काटना है, तो देखें कितना अच्छा यह कटा हुआ है, तो अब हमने सारे को काट लिया है, और अब हमारी कढ़ाई भी गरम हो गई है, इसमें सबसे पहले हम गी और बटर से इसे रोष्ट करे भाष्ट हो जाने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, इसले इसे 2-3 मिन्यृट तक मीडियम फ्लेम पे रोष्ट कर लें तो इस तरह से देखिए, सारे को हम रोस्ट कर लेंगे तो ये धीरे-धीरे क्रंची हो जाएगा तो बनाने में बहुत टेश्टी लगेगा तो इस तरह से देखिए, बटर से और घी से आप इसे इसी कलर का आने तक आपको रोस्ट कर लेना है तो अब काफी हद तक रोष्ट हो गया अब इसे हम निकाल लेंगे उसके बाद चलेंगे अगला प्रोसीजर क्या है वह आपको दिखाते हैं तो इस तरह से सारे ब्रेट को हमने निकाल लिया और दो से तीन इस्पून हमने इसमें रिफाइन डाला है और एक इस्पून इसमें डालेंगे अनियन और हरी मिर्च तो इस तरह से यह अच्छे से हो गया है और इसमें अद्रग भी डाल दिया हरी मिर्च डाल दिया और अब डालेंगे इसमें अनियन अनियन हमने छोटे-छोटे पीस में स्लाइस किया है इस तरह से आप काटके इसको इसमें डालें तो बढ कड़ी पत्त में रोष्ट कर लिए है क्ड़ी पत्ता कड़ी पत्ते को अच्छे से रोष्ट कर ले सलके दालता है प्येट है कने थे लइब स्ब्सावित भला रहा हनने पासे है दालते हैं श्रूट buscar. ताकि डेस्ट बैलेंस हो जाए नमक को बैलेंस कर डालना है तो इसे तरह हमने अधक करना है तेमाटर मिल्ट भेलल गया है तेमाठर में यह द्यार दो गया है अब इसमें डालेंगे 1 चोटा स्कून हल्दी ठीस्पून उसे भीचा समीक्स कर लेंग और एक टीस्पून इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर ज्यादा तीखा ना हो इसलिए हमने एक टीस्पून डाला है अगर आपको ज्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप थोड़ा और भी डाल सकते हैं तो अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम इसमें कुछ इंग्रेडे नीवुको बात में डाल नाया पाइल नई दढाल है तो हमने दही डाल दिया दही आपको तक जाना पया नयाकship टाल जाता एक इतना के लान और आपको और कॉल्पारेना तो डही फरेस हें बहुत खट्टी नहीं है तो इस तरह से देखिए 2 टेवल इसमें tha डाल दिया है औ जाद नहीं डालेंगे बस 1 4th cup डालेंगे और इसे भी अच्छे से पका लेंगे जब थोड़ा पक जाएगा पानी तब हम इसमें ब्रेट डालेंगे तो यह देखिए काफी हद तक पक गया है और इस स्टेज पर हम इसमें ब्रेट डाल देंगे ब्रेट डालके कांटिन्यू चलाना है नहीं तो एक तरफ से ब्रेट सोक लेगा और मैसी हो जाएगा तो इसको हमको अच्छे से जल्दी जल्दी अलट पलटके उपर नीचे मिक्स कर देना है ताकि सारे ब्रेट में मसाली अच्छे से अब्जाब हो जाए तो यह देखिए प अब यह हमारा बन के तयार हो गया इसे हम थोड़ा सा ढग देंगे एक से दो मिनिट के लिए श्लो फ्लेम पर और यह देखिए बन के बिलकुल तयार है और अब इसे हम सर्व कर लेते हैं इसे उतार करके सबसे पहले हम थोड़ा सा मुमफली और काजू को फ्राई करेंगे करते हैं और के अब बन और के त्यार हो गया है अब ज स्कता है सबस्क्राख़ा थिंगा देंगर इस क這裡, बंक के ट्यार हो गया है अगर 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 आपको नमक की जरूरत पड़ती तो थोड़ा आप इस जगह पे नमक डाल सकते थे तो यह देखिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं इसे हमने राइफूट से सर्व किया है रिस्पी जड़ा भी यूजफूल लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और हमारे वीडियो को अधिक सथिक मातरा में सेयर करें साइड में बेल आइकन होता है उसे जरूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अप्लोड करें आप तक पहुंचता रहें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थाइंक फ्रेंड्स